नमस्कार, leadindia के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा किराएदारों, जो रेंटर होते हैं उनके अधिकार के बारे में, जो टेनेंट्स होते हैं उनके अधिकार के बारे में। देखिए, हमारे देश में मॉडल टेनेंसी एक्ट 2 लगा हुआ है और इसमें महीने का रेंट, कमर्शियल काम या किसी अन्य गलत काम के लिए क्या होता है कि देखिए, एक मॉडल टेनेंसी एक्ट ये कहती है कि भाई आप जब कभी भी आप रेंट पे कोई मकान या कोई कमर्शियल शॉप लेते हैं तो रेंट एग्रीमेंट में सारे टर्म्स एंड कंडीशन लिखे हुए होते हैं। महीने का रेंट क्या होगा, आप कमर्शियल काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, अगर आप कोई गलत काम करने लगे तो क्या जो एग्रीमेंट में नहीं लिखी गई है तो क्या होगा, इन सभी बातों को लिखा गया है। और यदि आप एग्रीमेंट से हट करके कुछ आप करने लगेंगे तब मकान मालिक को यह अधिकार है कि वो आपसे मकान खाली करने के लिए कह सकते हैं, लेकिन इसके लिए 15 दिन का कम से कम नोटिस देना पड़ेगा, तभी मकान आप खाली कर सकते हैं। दूसरा जो है, कानून कहता है कि किराएदारों को सिक्योरिटी मनी 2 महीने के किराए से ज़्यादा नहीं देना चाहिए। ये कानून कहता है कि 2 महीने से ज़्यादा आपको देने की ज़रूरत नहीं है सिक्योरिटी मनी। लेकिन अगर सिक्योरिटी मनी ज़्यादा हो भी रहा है तो वो रेंट एग्रीमेंट में ज़रूर मेंशन होना चाहिए। अगर ये रेंट एग्रीमेंट में ना हो तो फिर ये गलत है। और सिक्योरिटी मनी जो मकान मालिक ने लिया हुआ है उसको जब भी आप घर खाली करेंगे, जब भी आप घर खाली करेंगे उसके 1 महीने के अंदर सिक्योरिटी मनी को लौटाना भी होगा। देखिए, कई बार किराए के घर में रहकर लोग बहुत दुखी हो जाते हैं, हमेशा सोचते हैं कि उनके अपने घर का सपना कब पूरा होगा। तो गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि तू वो करता है जो तू चाहता है, फिर वह होता है जो मैं चाहता हूं। इसलिए वो कर जो मैं चाहता हूं, फिर वह होगा जो तू चाहता है। इस बात का जिक्र जो है गीता के 8वें अध्याय में किया गया है। तो जब कभी भी आप हताश हो रहे हो कि मकान मालिक आपको या जो भी लैंडलॉर्ड है वो आपको परेशान कर रहे हैं, तो इस बात को याद रखिएगा, ईश्वर पे भरोसा रखना चाहिए, परेशान नहीं होना चाहिए। तीसरी बात जो आपका राइट है कि यदि मकान मालिक को किराया बढ़ाना है तो इसके लिए उसे किराएदार को 3 महीने पहले नोटिस देना होगा। हालांकि अगर मकान मालिक मकान में कोई सुधार कराता है, कोई रेनोवेशन का काम कराते हैं, तो रेनोवेशन का काम जब खत्म हो जाएगा उसके 1 महीने बाद ही किराया बढ़ाने के बारे में बात कर सकते हैं, और वो भी किराएदार से सलाह लेनी होगी तभी, और किराएदार भी सहमत होंगे तभी रेंट को बढ़ाया जा सकता है।
इसके अलावा जो चौथा राइट है कि rent agreement लागू होने के बाद अगर मान लीजिए कि मकान का ढांचा खराब हो जाता है, मकान मालिक को उसे रेनोवेट कराना है और वो रेनोवेशन कराने की स्थिति में नहीं है, तो किराएदार मकान का रेनोवेशन खुद भी करवा सकते हैं और किराए को कम कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि जब कभी भी आप किराया देते हैं तो किराए के लिए जो है आपको ज़रूर रिसिप्ट लेना चाहिए और कोई भी विवाद हो जाए तो किराएदार रेंट अथॉरिटी एक बनी हुई है देश में हमारे पास है, आप वहां जाकर के मकान मालिक लैंडलॉर्ड के खिलाफ आप कंप्लेंट कर सकते हैं। जो पांचवा पॉइंट है कि किराएदार को हर महीने किराया देने के लिए जो मैंने अभी आपको बताया कि रसीद लेना चाहिए, और अगर मकान मालिक आपको वो रसीद नहीं दे रहा है तो आप उनको फोर्सफुली कह सकते हैं, उनको बता सकते हैं कि आपको देना पड़ेगा, और रसीद मिलने के बाद से ही आप कोर्ट में जा सकते हैं और सबूत के तौर पे दिखा सकते हैं कि आप एज ए रेंटेड रह रहे हैं किसी घर में और आपको ये रसीद मिलता है जिससे साबित होता है कि आप किराएदार हैं। अब एक और जो लास्ट प्रायः एक दिक्कत का सामना करना पड़ता है किराएदारों को कि अगर किराएदार घर में नहीं है और मकान मालिक को उसके घर के ताले या कुछ उस घर में कुछ करना हो, ताला लगा हुआ हो, तो क्या मकान मालिक जाकर उसको खोल सकते हैं? तो ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते, ना ही तो तोड़ सकते हैं उस ताले को, ना ही उनका सामान घर से निकाल सकते हैं। अगर बिना बताए किराएदार के घर पर आ गए या बिना बताए घर के अंदर आकर के कुछ भी काम करवाने लगे तो ये गलत है। कम से कम 24 घंटे पहले लिखित में नोटिस देना होगा कि वो इंस्पेक्ट करना चाहते हैं या किसी काम के लिए आना चाहते हैं, तभी मकान मालिक किराएदार के पास जा सकते हैं और जा कर के घर को इंस्पेक्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि इस टॉपिक से जो किराएदारों के टेनेंट के जो राइट्स हैं वो मालूम चले होंगे। अगर फिर भी आपके साथ कोई व्यक्तिगत मामला हुआ है और आपको शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर बताइए, कमेंट कीजिए या मेल कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.